नमस्कार साथी, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे और अपने तैयारी को बहुत ही अच्छे ढंग से कर रहे होंगे। साथ ही यह eduteria का प्रैक्टिस सेट है जो कि अभी अभी मार्केट में आया है। साथ ही हम तुरंत आपके लिए लेकर आए हैं। यह प्रैक्टिस सेट नंबर वन है साथी, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और यह आपका इस बुक में कुल पंद्रह प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं। इन पंद्रहों प्रैक्टिस सेट का हम अध्ययन करेंगे बारीकी से, बहुत ही अच्छे ढंग से, तो आप लोग चैनल पर बने रहिएगा। आज हम पहला प्रैक्टिस सेट का अध्ययन करने वाले हैं, तो जो साथी को यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर कर देंगे और जो साथी नए आए हैं तो प्लीज़ उनसे रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ताकि साथी यहाँ पे जो भी नोटिफिकेशन आए तो आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं साथी प्रैक्टिस नंबर वन। सबसे पहला जो क्वेश्चन कह रहा है आपका, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मानव उपयोग में लाई गई पहली धातु कौन सी थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यह eduteria का द्वारा सबसे पहला प्रैक्टिस सेट है साथी। तो जल्दी से बता दीजिए कि मानव में उपयोग में लाई गई जो धातु थी सबसे पहले कौन थी? याद कीजिए साथी, हम आपको बताए थे कि यह कौन था, तो तांबा था। ठीक है, मानव द्वारा सर्वप्रथम तांबे का प्रयोग किया गया था, जो कि झारखंड, मध्य प्रदेश एवं राजस्थान में काफ़ी मात्रा में तांबे का औजार मिले हैं। ठीक है, तो ये सभी स्थान को भी आप सब याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, आर्यों का मुख्य पेशा क्या था? आपको पता होना चाहिए कि आर्यों का जो मुख्य पेशा रहा है वह क्या था, तो पशुपालन था। क्या था? पशुपालन था, याद रखेंगे। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, मौर्य राजवंश की स्थापना किसने की थी? बहुत ही आसान प्रश्न है, तो ये सब प्रश्न जो है आप सभी को मिलेगा तो आप लोग बिल्कुल बना दीजिएगा। मौर्य राजवंश की जो स्थापना की गई थी यह आपका चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की गई थी, आपको पता होना चाहिए। और चंद्रगुप्त की जो मौर्य के साथी गुरु थे कौन थे, तो चाणक्य थे। चाणक्य के सहायता से ही धनानंद के पराजय कर कर क्या करते हैं, तो मौर्य वंश की स्थापना की जाती है। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, सातवाहनों की राजकीय भाषा क्या थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सातवाहनों की राजकीय भाषा जो थी क्या थी, तो याद रखना है आप सभी को कि यह क्या थी, तो प्राकृत थी। ठीक है, इसको याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और सभी अभिलेख प्राकृतिक भाषा एवं ब्राह्मी भाषा में ही लिखे जाते थे। ठीक है, यह भी आपसे पूछ देगा, तो याद रखना है सातवाहनों के समय में जितने भी अभिलेख थे साथी, यह या तो प्राकृतिक भाषा में या फिर आपका ब्राह्मी भाषा में लिखे जाते थे। तो ये सब चीज़ आप लोग याद रखेंगे। आगे चलते हैं तो आगे है आपका भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन का जो लेवल है सच में बेहतरीन दिया गया है, तो जल्दी जल्दी आप लोग बताते चलिए कि भारत का नेपोलियन जो है यह किसे कहा जाता है। तो याद रखना है साथ ही यह आपका किसको कहेंगे, तो समुद्रगुप्त को कहते हैं। ठीक है, याद रखेंगे समुद्रगुप्त को क्या कहते हैं, तो भारत का नेपोलियन कहते हैं। और इसके बाद हम बात करें साथी तो इलाहाबाद स्थित प्रयागराज जो कि प्रगति में समुद्रगुप्त के विजय अभियानों का वर्णन हमें मिलता है। इस विजय अभियानों के कारण समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहते हैं। तो आपसे पूछ देगा कि कहाँ पे वर्णन मिलता है, तो आप लोग अब बता पाएंगे। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। लीलावती नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? जल्दी से बताते चलिए आप सभी लोग, लीलावती जो ग्रंथ है इसकी रचना किसके द्वारा की गई थी? तो साथ ही यह आपको याद रखना है किसके द्वारा की गई थी, तो भास्कर द्वितीय के द्वारा। भास्कर द्वितीय के द्वारा लीलावती भारतीय गणितज्ञ भास्कर द्वितीय द्वारा यह संस्कृत में रचित गणित और खगोल शास्त्र का एक प्राचीन ग्रंथ है, जो कि आप सभी को याद रखना होगा। ठीक है, यही साथ ही आप लोग याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और बता दें आपको कि अभी जो हम यह आपके वन टू फाइव का जो eduteria का क्लास स्टार्ट हो चुका है, साथ में आपका जो अध्ययन मंत्रा का साथ ही आप ही सबकी डिमांड पे हम बुक लिए हैं, तो वो बुक भी चल रहा है। इस इस यूट्यूब चैनल पर साथ ही आपके लिए जो भी इम्पोर्टेंट होगा, जितना भी इम्पोर्टेंट होगा, सारे के सारे प्रैक्टिस सेट अवेलेबल करवाया जाएगा और करवा दिया गया है लगभग लगभग। अभी तक हम बात करें शिक्षक भर्ती को लेकर जो भी टॉप टॉप प्रैक्टिस सेट हैं सारे को हम अवेलेबल करवा दिए हैं, तो आप लोग ज़रूर देखा कीजिए और रिक्वेस्ट है कि आप लोग सेशन को थोड़ा शेयर किया कीजिए, ठीक है, ताकि हम आपके लिए और भी बेहतर से बेहतर चीज़ों को लाते रहें। कहता है दिल्ली सल्तनत में रक्त एवं लोह की नीति की किस सुल्तान द्वारा अपनाई गई थी? जो क्वेश्चन है बहुत ही इजी है। साथ ही दिल्ली सल्तनत की अगर हम बात कर लें तो रक्त और लोह की जो नीति अपनाने वाला शासक था वह कौन था? तो याद रखना है आपको बलबन था। कौन था? बलबन था, ठीक है। और यह बलबन जो था यह किसका चहलगामी का सदस्य था? तो याद रखना है आपको इल्तुतमिश का जो चालीस गामा चालीसा जो उसका संगठन था उस चालीसा का ही यह सदस्य रहता है बलबन, जो कि आगे चलकर दिल्ली सल्तनत का क्या बनता है, शासक बनता है, ठीक है। आगे हम बात कर लें तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है क्या, ध्यान दीजिएगा, कहता है मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा किस धातु के सांकेतिक मुद्रा चलाने का निर्णय लिया गया था? देखिए साथी, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा अगर बात कर लें तो वह जो धातु था वह कौन था? तो तांबा था, ठीक है। जो कि अगर मोहम्मद बिन तुगलक के शासन की बात कर जाए तो इसका शासन जो था यह आपका लगभग 1330 ईस्वी के आसपास रहता है साथी, तो यह भी आप लोग याद रखेंगे। और इसने जो मुद्राएं चलाई थी इसका अर्थ था कि चांदी के टके के स्थान पर तांबे या फिर पीतल के टके का प्रचलन करना था, ठीक है। इतिहासकार बर्नी द्वारा इसका क्या किया गया है, तो वर्णन किया गया है, यह भी बात आपको याद रखना है। आगे हम बात कर ले तो कहता है फरीद को शेर खां का खिताब किसने दिया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह bpsc लेवल का प्रश्न है साथी कि फरीद जो था इसको शेर खां का उपाधि कौन देता है? तो याद रखना है इसको शेर खां का उपाधि आपका कौन देगा साथी, तो बहार खां लोहानी देता है, ठीक है। दक्षिण बिहार के सूबेदार बहार खां लोहानी ने फरीद को शेर मारने के उपलक्ष्य में क्या करता है तो शेर खां की उपाधि प्रदान करता है। और इस शेर खां जो है यह बाद में शेर शाह सूरी के नाम से जाना जाता है। तो ये सभी चीज़ आप लोग याद रखेंगे। आगे हम बढ़ते हैं तो कहता है अंग्रेजों ने दक्षिण भारत में 1611 में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी। बहुत इजी क्वेश्चन है, तो जल्दी से बता दीजिए। देखिए प्रैक्टिस सेट हम आपको इतना करवा दिए हैं कि ये सब जो क्वेश्चन है बहुत आसान लग रहा होगा आप सभी को। याद रखेंगे साथ ही कहाँ किया गया था तो मसूलीपट्टनम में। मसूलीपट्टनम कहाँ है, ध्यान से सुनिएगा, दक्षिण में साथ ही ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला कारखाना उन्नीस सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में खोला था मसूलीपट्टनम में। यह भी आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है क्या, प्रश्न का लेवल कैसा लग रहा है साथी आप लोग जरूर बताइएगा। देखिए आपके डिमांड पे हम तुरंत लेकर आ गए हैं बुक, ताकि आप सभी को परेशानी ना हो, दिक्कत ना हो। तो थोड़ा सा आप लोग कोऑपरेट कीजिएगा साथी, आप लोग कमेंट कीजिएगा जरूर। कमेंट अभी नहीं कर रहे हैं आप लोग, इस बार वीडियो में आप लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं तो थोड़ा सा मनोबल टूट रहा है। कमेंट जरूर कीजिएगा, क्या है नहीं है, खराब है बुरा है, क्या है क्या प्रॉब्लम है, कुछ भी हो कमेंट करना ज़रूरी है। आप लोग कीजिएगा तभी मुझे पता चलेगा कि क्या समस्या है आप सभी को, वो हम समस्या को दूर कर पाएंगे। कहता है लॉर्ड डलहौजी ने अवध के किस नवाब पर कुशासन का आरोप लगाकर वर्ष अठारह सौ छप्पन में अवध राज्य को हड़प लिया था। साथ ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यह जो था याद रखेंगे कौन था, तो यह आपका वाजिद अली था, ठीक है। अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह को कुशासन का आरोप लगाकर कौन क्या था, तो डलहौजी जो था यह वर्ष अठारह सौ छप्पन में क्या कर लेता है, तो अवध को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लेता है। तो इस तरह से चीज़ों को याद रखेंगे साथी, और इसी को हम कहते हैं क्या, हड़प नीति। आगे बढ़ें तो कहता है रैयतबारी बंदोबस्त के जनक थे, कौन थे रैयतबारी बंदोबस्त के, आप लोग वीडियो जाकर देखिए, प्लेलिस्ट पर पड़ा हुआ है पूरा भू राजस्व व्यवस्था, ईस्ट इंडिया कंपनी का चैप्टर जो है पूरा पढ़ाया गया है, आप लोग चैप्टर को जाकर देखिए प्लेलिस्ट में एक बार, ठीक है। तो यह जो होगा साथी क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो यह होगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी होगा, हेक्टर मुनरो और रीड हो जाएंगे, ठीक है। अंग्रेजों द्वारा भारत में भू राजस्व वसूली हेतु लागू की गई दूसरी व्यवस्था, या फिर हम कह ले जिसे जमदाता थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड को माना जाता है, ठीक है। तो ये बात आप लोग याद रखेंगे। और रैयत का मतलब क्या होता है, तो रैयत का मतलब जमीन का मालिक होता है, एक प्रकार से याद रखेंगे, ठीक है। ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं तो कह रहा है आपका 10 मई वर्ष अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को विद्रोह का आरंभ कहाँ से हुआ। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है और साथ ही याद रखना है कि यह सबसे पहले मेरठ से होता है, ठीक है। मेरठ से सबसे पहले होता है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में यह प्रथम सशस्त्र विद्रोह माना गया है, जो कि 10 मई वर्ष अठारह सौ सत्तावन को मेरठ के छावनी से शुरू होती है। चलिए आगे हम बात कर लें तो कहता है इंडियन सिविल सर्विस की परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले पहले भारतीय कौन थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जल्दी बता दीजिए वो कौन थे। साथ ही वो कौन थे तो वह आपके हो जाएंगे सत्येंद्र नाथ ठाकुर। ठीक है, सत्येंद्र नाथ ठाकुर जो है यह सबसे पहले क्या थे साथी, तो यह आईसीएस, उस समय आईसीएस था, सिविल सर्विस जो कहते थे, यह इसको उन्होंने पास किया था। कब किया था? तो अठारह में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अरविंदो घोष भी करते हैं, सुभाष चंद्र बोस भी करते हैं, तो ये सभी बात आप लोग याद रखिएगा। लेकिन सबसे पहला जो थे यह आपका सत्येंद्र नाथ ठाकुर थे। आगे हम बढ़ें तो कहता है चंपारण सत्याग्रह किस वर्ष हुआ था? देखिए बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है इस eduteria में, यह तो खासियत है साथी कि यह प्रश्न जो है बहुत ही बेहतरीन है। और दूसरा नंबर हम बात कर ले तो ये eduteria का जो प्रैक्टिस सेट है इसको आप लोग जरूर से लगाइएगा, दो बार तीन बार क्लास को देखिएगा और अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा। वो इसलिए क्योंकि eduteria का जो प्रैक्टिस सेट है, जो इसका बुक आता है, कहीं ना कहीं एक प्रकार से मान्यता प्राप्त बुक है और इसका जो प्रश्न है इस प्रकार से कहा जाए तो इसके पास एक्सपीरियंस है कि bpsc कैसा क्वेश्चन पूछता है, तो थोड़ा सा यहाँ पे आप ट्रस्ट कर सकते हैं इस बुक पे, ठीक है। तो साथ ही यह चंपारण सत्याग्रह हुआ था आपका वर्ष 1917 में, किसको नहीं पता होगा, सभी को पता होगा। चंपारण सत्याग्रह जो कि है 1917 में कहाँ हुआ था? तो चंपारण, बिहार के चंपारण में हुआ था और महात्मा गांधी के नेतृत्व में हुआ था, जो कि तिनकठिया पद्धति भी हम इसको बोलते हैं। आगे हम बढ़ते हैं तो कहता है गांधी जी अपना राजनीतिक गुरु किसे मानते थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साथ ही गांधी जी जो अपना राजनीतिक गुरु मानते थे वह किसको मानते थे? तो साथ ही गोपाल कृष्ण गोखले को मानते थे, ठीक है। इसको आप लोग याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आपको यह बताना है कि गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक गुरु कौन थे। हम बहुत बार बताए हैं इसलिए आपसे पूछ रहे हैं। देखिए इतना लेवल में पढ़िए आप लोग, इतना डेप्थ में पढ़िए कि bpsc भी सोचे आपसे कि आपको किस पद से कौन सा पद देना है, कौन सा रैंक देना है, ऐसा पढ़ाई कीजिए, समझें। तो आपको जरूर बताना है साथी कि गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक गुरु कौन थे। अब तक यह प्रश्न जो है कहीं भी पूछा नहीं गया है, लेकिन आप लोग इस प्रश्न को जरूर तैयार कर लीजिएगा। कहता है चौरी चौरा कांड कब हुआ था? बहुत इजी क्वेश्चन है साथ ही। चौरी चौरा जो कांड हुआ था यह कब हुआ था? तो आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हुआ था, चार फरवरी वर्ष 1922 को हुआ था। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा साथी कि कहीं-कहीं आपको पुस्तक में जो है यहाँ पे पाँच फरवरी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन में ऑप्शन होंगे आप उसी को मारिएगा, कहीं चार भी मिलेगा कहीं पाँच भी मिलेगा, तो इस तरह से थोड़ा सा आप लोग आँख खोल के ध्यान से इसको सुनिएगा। इसमें साथ ही चौरा चौरी कांड में या गोरखपुर के एक चौरा चौरी गांव था, स्थान था, जहां पे बाईस पुलिसकर्मियों को जिंदा जला दिया जाता है पुलिस थाने में, यही था चौरा चौरी कांड। आगे चलते हैं तो कहता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? बहुत ही इजी क्वेश्चन है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के जो समय में भारत का वायसराय रहता है या कौन रहता है साथी, तो लॉर्ड डफरिन रहता है। कौन रहता है? लॉर्ड डफरिन रहता है, जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब होती है, तो याद रखना है आपका 28 दिसंबर 1885 को होता है, ठीक है। ए यू ह्यूम जो होते हैं ये इसके संस्थापक होते हैं, इसके प्रथम अध्यक्ष होते हैं। तो इस तरह से आप लोग इसको याद रखेंगे। आगे चलते हैं तो कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कहता है, इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? इंडियन एसोसिएशन के जो संस्थापक थे साथी यह कौन थे, तो याद रखना है सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसकी स्थापना जो हो है यह आपका 1876 में होता है। तो ये सभी चीज़ आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथी, तो आगे आपका क्या कहता है ध्यान से सुनिएगा। कहता है बंगाल में ब्रिटिश वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सर्वप्रथम किसने दिया? जही जल्दी से बता दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बंगाल में ब्रिटिश वस्तु का जो बहिष्कार करने का सुझाव था यह सर्वप्रथम किसके द्वारा दिया जाता है, तो याद रखना है कृष्ण कुमार मित्र के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। ये आप लोग याद रखिएगा। और यहाँ पे यह भी याद रखिएगा कि स्वदेशी आंदोलन जो था यह कब चलता है, तो उन्नीस सौ छः में चलता है। जब 1905 में बंगाल विभाजन अधिनियम पारित होते हैं तो इसी के संदर्भ में चलाई जाती है, तो आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे हम बढ़ते हैं साथी, तो आगे है प्रश्न कैसा लग रहा है आप लोग जरूर बताइएगा और अपना कमेंट में आंसर को जरूर देते चलिएगा। साथ ही आपसे विनती है कि अपना आंसर दीजिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि आप तैयारी जो कर रहे हैं कितने बेहतर कर रहे हैं। कहता है अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? देखिए प्रश्न जो है यह बहुत ईजी है कि अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की जो स्थापना होती है यह साथी आपका कब होता है, तो याद रखना है तीस दिसंबर वर्ष 1906 में होता है, ठीक है। 1905 में आपका क्या होता है, तो आपका बंगाल विभाजन आता है, उसके बाद स्वदेशी आंदोलन चलाए जाते हैं, फिर आपका क्या होता है तो 1907 में आपका सूरत अधिवेशन होता है। तो ये सब घटना आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे हम बढ़ते हैं तो आगे चलते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और बता देते हैं, 1904 में क्या हुआ था, तो अभिनव भारत का हो-, स्थापना होता है। ये बताइएगा आप लोग, अभिनव भारत की जो स्थापना होती है किनके द्वारा की जाती है, ठीक है, इतना कम से कम बताइएगा आप लोग। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने मित्र मेला संघ को शुरू किया है? जल्दी से बता दीजिए, मित्र मेला संघ की शुरुआत जो है यह किसने की थी, तो याद रखना है यह आपका वी डी सावरकर हो जाएंगे, विनायक दामोदर सावरकर हो जाएंगे, ठीक है। कब की जाती है, तो 1899 ईस्वी में की जाती है साथी। ये सभी चीज़ आप सब याद रखेंगे। देखिए हम एक चीज़ आप नोटिस कीजिएगा कि हम हर क्वेश्चन का आपको वर्ष क्यों बता रहे हैं, क्योंकि इतिहास में जो है ना कहानी नहीं पूछा जाता है, आपसे वर्ष पूछेगा, संस्थापक पूछेगा, या फिर कोई युद्ध है तो युद्ध के बारे में आपका पतन पूछेगा, युद्ध का प्रारंभ पूछेगा, कारण पूछेगा, यही सब पूछता है, समझ गए ना, कहानी नहीं पूछता है कहीं भी। तो इसीलिए हम हर चीज़ को आपको हर चीज़ को एक एक करके चीज़ को तोड़ तोड़ के बताते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कहता है एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी के द्वारा किस आंदोलन के द्वारा दिया गया था? जल्दी से बता दीजिए, एक वर्ष में स्वराज का नारा जो था गांधी जी द्वारा किस आंदोलन में दिए गए थे? जल्दी से बता दीजिए, यह आपका क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो होगा वो साथी क्या होगा? तो यह हो जाएगा आपका असहयोग आंदोलन। ऑप्शन नंबर ए आपका असहयोग आंदोलन। और असहयोग आंदोलन कब चलाए जाते हैं? तो याद रखना है साथी, 1 अगस्त वर्ष 1920 को, ठीक है, 1 अगस्त 1920 से असहयोग आंदोलन शुरुआत की जाती है, तो यह आप लोग याद रखेंगे। और एक वर्ष के भीतर स्वराज प्राप्ति का जो है यह नारा दिया जाता है। आगे चलते हैं तो कहता है भारत विभाजन के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा साथी, यही सब डेप्थ में आपसे पूछेगा। तो जल्दी से बता दीजिए कि भारत विभाजन के समय कांग्रेस के जो अध्यक्ष रहे हैं यह कौन रहे हैं? तो साथ ही यह आपका जे वी कृपलानी होंगे, ठीक है, याद रखेंगे साथी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इनके बारे में, तो आप लोग याद रखिएगा। आगे हम बढ़ते हैं तो कहता है क्या कि वर्ष 1946 में भारत आए कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किसने किया था? देखिए बहुत प्रश्न इंपॉर्टेंट है, जल्दी बता दें क्या होगा। इसका राइट आंसर होगा साथी आपका सर पेथिक्स लॉरेंस, ठीक है, सर पेथिक्स लॉरेंस जो है यह क्या है साथी? तो वर्ष 1946 में भारत कैबिनेट मिशन का नेतृत्व करते हैं। और यह कब आया था पूरी तरह से अगर हम बात कर ले तो यह आपका 24 मार्च वर्ष 1946 को आते हैं, ठीक है। तो ये डेट आप लोग याद रखिएगा, कहीं पे लिखते चलिएगा। आगे चलते हैं तो कहता है आपको भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित करने के बाद गांधी जी को गिरफ्तार कर कहाँ रखा गया था? देखिए साथी, अभी जस्ट हम यह आपको कल वाला क्लास में बताए हैं, तो यह जो क्वेश्चन है आपका कल का क्लास में बताया गया है, जल्दी बताइए। तो यहाँ पे होगा आगा खां पैलेस, ठीक है। आगा खां पैलेस में साथी क्या होता है तो गांधी जी को रखा जाता है, जो कि नौ अगस्त, 9 अगस्त वर्ष 1942 को गांधी जी को गिरफ्तार किया जाता है, ठीक है, ये चीज़ आप लोग याद रखेंगे। आगे चलते हैं तो कहता है आगे क्या ध्यान दीजिएगा, कहता है गांधी जी के द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह के तहत प्रथम सत्याग्रही किसे चुना गया था? देखिए प्रथम जो सत्याग्रही थे यह कौन थे? तो याद रखेंगे यह आपका विनोबा भावे थे। कौन थे? विनोबा भावे थे। दूसरा सत्याग्रही कौन थे? तो याद रखिए दूसरा सत्याग्रही आपका जवाहरलाल नेहरू होते हैं साथी। तो इस तरह से आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, महत्वपूर्ण है इसलिए हम आपको बताए हैं। और यह कब होता है? तो 17 अक्टूबर वर्ष 1940 को, ठीक है। ये सारे के सारे डेट आप लोग याद रखेंगे, यहीं से आपका प्रश्न बनेगा। कहता है मुस्लिम लीग द्वारा किस वर्ष पाकिस्तान की स्थापना संबंधित मांग का प्रस्ताव पेश किया गया था? साथ ही मुस्लिम लीग के द्वारा जो पाकिस्तान की स्थापना की जो मांग की गई थी यह पेश कब की गई थी? तो यह आपका वर्ष 1940 में की गई थी, ठीक है, याद रखना है। मोहम्मद अली जिन्ना की अध्यक्षता में 23 मार्च वर्ष 1940 को साथी लाहौर संपन्न मुस्लिम लीग के अधिवेशन में क्या हुआ था? तो यह स्वतंत्र और संप्रभुत्व मुस्लिम राष्ट्र की मांग की गई थी, जो कि आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो कहता है निम्नलिखित में से किसने सांप्रदायिकता अधिनियम घोषित किया? जल्दी से बता दीजिए सांप्रदायिकता अधिनियम जो है यह किसने घोषित किया था साथी? तो यह आपको याद रखना है, कौन करता है? तो रेज रेमजे मैकडोनाल्ड, ठीक है, रेमजे मैकडोनाल्ड जो है यही करता है। और आगे चलकर साथी आप देखेंगे इसी के आधार पर, इसी के नाम पर क्या होता है तो रेमजे मैकडोनाल्ड अवार्ड घोषित किया जाता है, जो कि आपका वर्ष 1930 से 32 तक चलते हैं, जिसको हम दूत क्या कहते हैं तो गोलमेज सम्मेलन भी कहते हैं, ठीक है, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं तो ध्यान दीजिएगा, कहता है वर्ष 1928 में नेहरू रिपोर्ट किसने तैयार की थी? साथ ही नेहरू रिपोर्ट जो है यह आपका किसके द्वारा है तो एम एल नेहरू के द्वारा किया जाता है। कब किया जाता है तो साथ ही 28 अगस्त वर्ष 1928 को किया जाता है। कहाँ किया जाता है? लखनऊ में सर्वदलीय बैठक में सर्वसम्मति से स्वीकार किया जाता है नेहरू रिपोर्ट। तो इस तरह से आप सभी लोग याद रखेंगे। उम्मीद करते हैं कि चीज़ को समझ में आ रहा होगा, हर प्रश्न का उत्तर आपको सटीक मिल रहा होगा। आगे हम पढ़ते हैं तो कहता क्या है, ध्यान दीजिएगा, कह रहा है आपका वर्ष 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष किसे चुना गया? बहुत ही लेवल का प्रश्न है, जल्दी बता दें क्या होगा। यह आपका होगा साथी कौन सा, तो महात्मा गांधी, याद रखना है, ठीक है। वर्ष 1919 में भारतीय अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन की जो अध्यक्ष होते हैं यह महात्मा गांधी को चुना जाता है। तो इस तरह से आप लोग इसको याद रखेंगे। आगे हम बढ़ते हैं तो ध्यान दीजिएगा, प्रश्न आगे जो है क्या कह रहा है, कहता है निम्नलिखित में कौन भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय था? बहुत ही इंपॉर्टेंट है प्रश्न, जल्दी बता दें यहूदी वायसराय इसमें कौन था? तो यह आपका हो जाएगा लॉर्ड रीडिंग, ठीक है। लॉर्ड रीडिंग जो है इसका हम शासनकाल की बात करें तो यह आपका वर्ष 1921 से 26 तक भारत में रहता है, ठीक है, यह आप लोग याद रखेंगे। और यह साथ ही भारत के सभी वायसराय में अकेले यहूदी वायसराय था, तो यह आप लोग याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं तो सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस समारोह का आयोजन कहाँ किया गया था? जल्दी से बता दें, यह दिल्ली है, इंदौर है, भोपाल है या फिर जयपुर है। साथ ही इसका क्या होगा तो इंदौर हो जाएगा, याद रखेंगे, ठीक है। भारत के सबसे स्वच्छ शहर जो कि इंदौर है, मध्य प्रदेश में है, और यह सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस समारोह 2023 का आयोजन यहीं किया गया था। इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। यह इंदौर जो है यह लगातार तीन बार साथी स्वच्छता सर्वेक्षण में सबसे अव्वल आया है, तो इस प्रकार से आपको याद रखना है। आगे चलते हैं तो कहता है भारत के पहले और विश्व के दूसरे इन्फेंट्री रिसर्च सेंटर और संग्रहालय का उद्घाटन किया गया। कहाँ किया गया है तो साथ ही यह जल्दी बताते चलिए आप सभी लोग, करंट अफेयर का मुद्दा है तो याद रखना है मध्य प्रदेश में। कहाँ साथी? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में भी आपसे पूछ लेगा कहाँ, तो याद रखना है इंदौर जिले में महू छावनी में दिसंबर 2022 में साथी भारत के पहले और विश्व के दूसरे इन्फेंट्री रिसर्च सेंटर की संग्रहालय का उद्घाटन किया जाता है, ठीक है। हर चीज़ आपको पूरा कर रहे हैं तो ध्यान से सुनिएगा, एकदम विस्तार से चीज़ को बता रहे हैं, एक बार ना हो दो बार सुनिए, तीन बार सुनिए, लेकिन सुनिए साथी, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट यह सब बुक है।
नेक्स्ट कहता है द लाइट वी कैरी पुस्तक के लेखक कौन हैं? जल्दी बता दें द लाइट वी कैरी के जो पुस्तक है इसके लेखक कौन हैं? तो याद रखना है यह आपके होंगे मिशेल ओबामा। ठीक है, मिशेल ओबामा जो है द लाइट वी कैरी के लेखक हैं साथी, याद रखिएगा। आगे हम चलते हैं तो नेक्स्ट आपका कहता है, ध्यान दीजिएगा, कहता है शरद कमल अंचल को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार वर्ष 2022 से सम्मानित किया गया। यह सम्मान उन्हें किस खेल असाधारण उपलब्धियों के लिए प्रदान किया गया है? जल्दी से बता दें, जल्दी, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यह होगा आपका टेबल टेनिस। टेबल टेनिस के दिग्गज खिलाड़ी शरद कमल अंचल को देश के सर्वोच्च खेल पुरस्कार मेजर ध्यानचंद रत्न पुरस्कार वर्ष 2022 प्रदान किए गए हैं। तो इस तरह से थोड़ा सा आप लोग याद रखिएगा। आगे हम बढ़ते हैं तो ध्यान दीजिएगा साथी, कहता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वर्ष 2022 नवंबर 2022 को डोइनी पोलो ग्रीन फील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया है। यह हवाई अड्डा किस राज्य में है? तो जल्दी से बता दें यह सब क्या होगा। इसका राइट आंसर जो होगा क्या होगा? तो यह साथी अरुणाचल प्रदेश में हो जाएगा, याद रखिएगा। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और एक इंपॉर्टेंट बात बताते हैं कि जो eduteria द्वारा अर्धवार्षिकांक अर्थात छः महीने का जो करेंट अफेयर साथी, वह आपका इस वीडियो इस चैनल पे पूरा वीडियो पढ़ा दिया गया है, पूरा लेक्चर करवा दिया गया है, तो आप लोग जरूर देखिए। वहां से आपका छः महीने के पूरा राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सारे घटनाएं कवर किए गए हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो वहां आप लोग जरूर देखिएगा। आगे हम बढ़ते हैं तो कहता है साथ ही नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, ध्यान दीजिएगा। कहता है किस राज्य में भारत उज्बेकिस्तान द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास सैन्य अभ्यास डुस्ट लिंक 2023 का आयोजन किया गया है? जल्दी से बता दें साथी क्या हो जाएगा, तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन डी उत्तराखंड। ठीक है, भारत और उज्बेकिस्तान के थल सेनाओं के मध्य द्विवार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास स्टलिक्ड वर्ष 2023 का जो है आयोजन किया गया है। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है। उसके बाद कहता है कि मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना किस राज्य में शुरू की गई है? साथ ही यह जो होगा आपका तो किस में होगा, तो यह आपका मध्य प्रदेश में होगा, जो कि याद कीजिए हम करेंट अफेयर में पढ़ाए हुए हैं, आप जाकर eduteria का करेंट अफेयर एक बार देख लीजिए, प्लेलिस्ट में बनाया गया है उसका। ठीक है, मार्च 2023 में सरस्वती सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह आपका हो जाएगा साथी कौन सा, याद रखना है, राइट आंसर होगा आपका शिव शंकरी। ठीक है, शिव शंकरी जो है यह सरस्वती सम्मान 2022 तमिल लेखिका शिव शंकरी को प्रदान किया गया है, तो यह आप, आप लोग याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं तो कहता है किस ऑपरेशन के तहत भारत ने भूकंप प्रभावित देश तुर्की और सीरिया को मानवीय सहायता प्रदान किया था? जल्दी बता दें, आपके सामने दिया गया ऑप्शन है, तो साथ ही यह आगा आपका ऑपरेशन दोस्त।
ठीक है, ऑपरेशन दोस्त हो जाएगा। और साथ ही कल जो है आपका वीडियो अपलोड हुआ था बिहार के महत्वपूर्ण ऑपरेशन, बिहार के महत्वपूर्ण योजना, तो उसको आप लोग देखिए, वहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा, क्योंकि साथ ही आपका बीस से पच्चीस सिर्फ बिहार स्पेशल के क्वेश्चन देखने जा देखने जाते हैं bpsc के द्वारा। अब इस बार कम से कम अगर बीस ना पच्चीस तो पंद्रह कंफर्म देखे जाएंगे। अगर बात करें हम सिलेबस के अकॉर्डिंग, आपके पैटर्न के अकॉर्डिंग, तो तो ज़रूर आप लोग बिहार स्पेशल को भी पढ़िए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बस आप लोग जीएस पे ध्यान मत दीजिए। आगे कहता है भारत का पहला निजी रूप में से विकसित रॉकेट का नाम क्या है? साथ ही यह जो होगा आपका कौन सा होगा, तो विक्रम एस होगा। ठीक है, विक्रम एस जो है यह भारत का पहला निजी रूप से विकसित रॉकेट है, जो कि इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे। और यह हैदराबाद के निजी Spain company sky root aerospace के द्वारा इसका संचालित किया गया है, विकसित किया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कैसा लग रहा है आप सभी जरूर बताइएगा, क्लास कैसा लग रहा है, हम कैसा समझा रहे हैं, ताकि हम अपने परिवर्तन कर लें चीज़ों में। बहुत सारे विद्यार्थी जो बोलते रहते हैं कि सर ज़्यादा एक्सप्लेन मत कीजिए, इसलिए हम थोड़ा अपने आप पे ब्रेक लगाए हुए हैं, नहीं तो अभी एक क्वेश्चन का कम से कम तीन चार पाँच पॉइंट आपको बताते हैं। ठीक है, चलिए, कहता है आइसो आइसोलेहाइल किनके किनको जोड़ने वाली रेखाएं हैं? आइसोहेलाइल जो है यह किनको जोड़ने वाली रेखाएं हैं, जल्दी बता दें तो यह आपका हो जाएगा कौन सा, जल्दी बताइए इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर होगा साथी आपका समान लवणता को। ठीक है, समान लवणता, जो कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। क्षुद्र ग्रह किन दो ग्रहों के बीच जाते हैं? क्षुद्र ग्रह जो है यह आपको याद रखना है मंगल और बृहस्पति के बीच जाते हैं। तो इस तरह से आप लोग याद रखेंगे इसके बारे में। आगे चलते हैं तो कहता है फेडरेशन कप का संबंध किस खेल से है? फेडरेशन कप का जो संबंध है यह आपका साथी किस खेल से है, तो यह आपका हो जाएगा फुटबॉल से। ठीक है, किससे है? फुटबॉल से है। तो इस तरह से याद रखेंगे। और यह जो फुटबॉल कप है, संतोष ट्रॉफी और डीसीएम ट्रॉफी का संबंध फुटबॉल से है, जो कि इस प्रकार से हम डीसीएम का मतलब होता है फेडरेशन के, इसके बारे में आप लोग याद रखेंगे। उसके बाद क्या आता है आपका ओणम मुख्य रूप से किस राज्य में मनाया जाने वाला कृषि फसल उत्सव है? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ओणम की अगर हम बात कर ले तो यह बच्चा बच्चा जानता होगा, क्योंकि क्लास थ्री फोर के सोशल स्टडी के बुक में भी फेस्टिवल जो एक चैप्टर होता है उसमें पढ़ने को होता है। तो ओणम जो है साथी ये कहाँ का है, तो याद रखना है केरल का है। ठीक है, इस तरह से आप लोग याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं तो कहता है पड़ोसी देश भूटान के साथ कितने भारतीय राज्य सीमा झांसा करते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है, जल्दी जल्दी आप लोग बताएं। तो यह होगा आपका चार। ठीक है, कौन कौन है? भारत भूटान सीमा की अगर हम बात कर ले तो यह आपका छः सौ निन्यानवे किलोमीटर लंबी है, जो कि भूटान में भारतीय राज्यों की अगर हम बात कर ले साथी तो इसमें असम आता है, अरुणाचल प्रदेश आता है, पश्चिम बंगाल आता है और एक सिक्किम आता है। ये चार राज्य को आप लोग याद रखिएगा। आगे चलते हैं तो कहता है निम्नलिखित में कौन ग्रीन हाउस गैस का उदाहरण नहीं है? देखिए ग्रीन गैस हाउस का ग्रीन हाउस जो है साथ ही ग्रीन गैस हाउस यहाँ पे होना चाहिए था, ग्रीन हाउस गैस यहाँ पे लिखा गया है, तो कोई नहीं, यहाँ पे हो जाता है, आप ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन पे। तो इसका जो राइट आंसर होगा ये हो जाएगा आपका साथी नाइट्राइड ऑक्साइड, ठीक है। इसको आप लोग याद रखेंगे नाइट्राइड ऑक्साइड के बारे में, जिसका फॉर्मूला होता है एन टू ओ। चलिए आगे चलते हैं, तो आगे हम बात कर लें, कहता है निम्न में से किस शहर को जापान का पिट्सबर्ग कहा जाता है? जापान को जो पिट्सबर्ग कहा जाता है किसको कहते हैं? तो यह आपका यवाटा को कहते हैं, ठीक है। जापान का, जापान का पिट्सबर्ग यावाटा शहर को कहा जाता है, जो कि आप लोग इसको याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यह भी आपको याद रखा है कि ओसाका जो है यह जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है, ठीक है। ओसाका जो है यह क्या, क्या होता है? तो जापान का इसको मैनचेस्टर कहते हैं। तो इस तरह से आप लोग याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं तो कहता है विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ईजी क्वेश्चन है साथ ही। विश्व हिंदी दिवस जो है यह आपको 10 जनवरी को मनाते हैं, ठीक है, जो कि पहला विश्व हिंदी सम्मेलन नागपुर में 10 जनवरी वर्ष 1976 को हुआ था, ठीक है। ये सभी चीज़ आप लोग याद रखेंगे, सॉरी 1975 को हुआ था साथी, तो यह आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं तो आगे है आपका स्वपोषी पादपों में भोजन बनाने के आवश्यक हैं, क्या है? स्वपोषी पादपों में भोजन बनाने के लिए आवश्यक जो है क्या है? तो साथ ही यह होगा आपका उपयुक्त सभी हो जाएंगे, ठीक है। क्या हो जाएंगे? उपयुक्त सभी हो जाएंगे। इस तरह से आप लोग इसको याद रखेंगे। देखिए ध्यान, ध्यान से सुनिएगा, हरे पादप जगत अपना भोजन सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में बनाता है, जिसको क्लोरोफिलो वर्ण की सहायता से हम जल या फिर एव-, क्या करते हैं तो आपका सी ओ टू का उपयोग करके स्वयं बनाता है पौधा, इसे ही हम स्वपोषी पोषण कहते हैं। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर तीनों हो जाएंगे, ठीक है। आगे चलते हैं तो कहता है ध्यान दीजिएगा, इनमें से किसके द्वारा अमीबा भोजन ग्रहण करता है? इसमें से किसके द्वारा अमीबा जो है यह भोजन ग्रहण करता है? जल्दी बता दीजिए आप सभी लोग इसका राइट आंसर। तो यह आपका हो जाएगा साथी ऑप्शन नंबर क्या, तो सी कूटपाद, ठीक है। कूटपाद जो है यह अमीबा के प्रचलन अंग का नाम है, जो कि आप लोग को याद रखना है। आगे चलते हैं तो कहता है सूची वाला प्रश्न दिया गया है, स्टेटमेंट वाला, सूची वन और सूची टू है, जो कि सूची वन में आपका जीवों का नाम दिया गया है और उसका श्वसन अंग के बारे में पूछ रहा है। तो जल्दी से बता दीजिए आप सभी लोग, यहाँ पे कूट के माध्यम से आपको उत्तर चयन करना है साथी, तो क्या होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। सबसे पहले अगर हम बात कर ले साथी जीवों की, चलिए हम मिलान कर ही देते हैं, थोड़ा सा टाइम लगेगा तो लगने दीजिए। यहाँ पे जीवों की हम सबसे पहले बात कर ले तो आपका सबसे पहला जो होगा वो क्या होगा यहाँ पे, तो यह आपका मछली है, मछली है, मछली का जो होगा यह क्या होगा साथी जल्दी बता दें।
मछली का क्या होगा? तो मछली का आपका फेफड़ा होगा, ठीक है। उसके बाद आपका तिलचट्टा है, तिलचट्टा का क्या होगा? तिलचट्टा का क्या होगा? तो यहाँ पे ट्रेकिया होगा। उसके बाद आपका मेढक है जो कि त्वचा होगा। उसके बाद आपका लिजर्ड है जो कि, एक सेकेंड साथी, मेढक का आपका, मेढक का आपका त्वचा हो जाएगा और लिजर्ड जो है इसका आपका हो जाएगा साथी गिल्स, ठीक है, इसका गिल्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग देखिएगा। आगे चलते हैं, ध्यान दीजिएगा, एक सेकेंड साथी, चलिए यहाँ ध्यान दीजिएगा। कहता है एक कोशिकीय शैवालों में जल का परिवहन होता है। एक कोशिकीय शैवालों में जो जल का परिवहन होता है साथी, यह किसके द्वारा होता है? तो विसरण के द्वारा होता है, जिसको हम डिफ्यूजन भी कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप सभी लोग याद रखेंगे। आगे हम बढ़ते हैं। देखिए ये जो जितने भी है ना, एक तरह से एक रिवीजन है, क्विक रिवीजन। आप लोग क्विक रिवीजन के माध्यम से इसको कर सकते हैं। जब भी आपको एग्जाम देने हैं तो ये सब चीज़ आप लोग थोड़ा सा दो दिन पहले आप लोग बैठ के देख लीजिएगा, रूम बंद करके चैनल पर जितना प्रैक्टिस सेट है आप लोग देख लीजिएगा साथी। ये रामबाण है, लिख के आपको बोल रहे हैं, जितना प्रैक्टिस, चाहे वह किरण हो, रुक्मणी हो, या फिर Ranjeet IAS सर हो, या फिर हम eduteria की बात कर लें, सभी रामबाण है और सब आपका एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। कौन सा क्वेश्चन कहाँ से पूछ देगा कोई नहीं जानता है, इसलिए हम आपको एडवाइस दे रहे हैं कि दो दिन पहले आप लोग रूम में पैक हो जाइएगा साथी। कहता है निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? चलिए देख लेते हैं असत्य कथन इसमें से कौन सा है। साथ ही इसमें से जो असत्य कथन होगा यह आपका कौन सा होगा? तो पश्च मस्तिष्क पांच पिंडों में बढ़ जाता है, जो कि बिल्कुल क्या है, गलत है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले हम बात कर ले तो अग्र मस्तिष्क के बारे में। अग्र मस्तिष्क क्या होता है? तो अग्र मस्तिष्क जो है यह पांच पिंडों में बढ़ते हैं, ठीक है। मस्तिष्क को तीन भागों में हम विभाजन करते हैं। सबसे पहले है अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क। तो इस तरह से आप लोग याद रखेंगे, यह मस्तिष्क का विभाजन है, मस्तिष्क का पार्ट है। आगे है आपका, इनमें से बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र है किसके पास? जल्दी बता दीजिए, बुद्धि और चतुराई का जो केंद्र है किसके पास है? तो यह आपका सेली सेरिब्रम के पास है, ठीक है। इस तरह से आप लोग याद रखिएगा, इसको क्या कहते हैं? तो बुद्धि और चतुराई का केंद्र कहते हैं। उसके बाद है अलेलिक जनन की विधि है। अलेलिक जनन की जो विधि है यह क्या है? साथ ही यह आपका इनमें सभी होगा, ठीक है। या क्या होगा? इसमें सभी होगा, विखंडन, मुकुलन और बीजाणुजनन, ये जब सभी है, यह क्या है? तो अलेलिक जनन के एक विधि हैं, तो आप लोग इसको याद रखेंगे। अब कहता है कि पराग कोश में पाए जाते हैं क्या? जल्दी बता दीजिए पराग कोश में क्या पाए जाते हैं? तो साथ ही पराग कोश में जो है यह आपका पराग कण पाए जाते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इजी है। एक पूर्ण पुष्प के चार भाग होते हैं, जो कि पहला होता है आपका ब्राह्मा दलपुंज, दूसरा होता है दलपुंज, तीसरा होता है पुंगम और चौथा जो होता है इसको हम कहते हैं जयांग, ठीक है। ये चारों पार्ट को आप लोग याद रखिएगा। आप जब जिनका ट्वेल्थ में या फिर हम कह लें ग्रेजुएशन में उनका बायोलॉजी स्ट्रीम होगा वो सभी बच्चे जानते होंगे इनके बारे में, ठीक है। जिनका नहीं है उसको कोई दिक्कत नहीं है, बस याद रखिएगा इतना। नेत्र के रेटिना पर किस वस्तु के बने प्रतिबिंब की आकृति होती है? नेत्र के जो रेटिना होती है साथी, इस पर किस वस्तु के बने प्रतिबिंब की आकृति होती है? तो यह आपको याद रखना है, वास्तविक तथा उल्टा तथा छोटा होगा, वास्तविक उल्टा तथा छोटा हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो कहता है जब किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तब सर्वप्रथम गतिशील कण होते हैं। कैसे होते हैं जल्दी बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए इलेक्ट्रॉन, ठीक है। जब किसी विद्युत परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो सर्वप्रथम इलेक्ट्रॉन का प्रवाह ऋण ध्रुव से धन ध्रुव की ओर हो जाती है, तो इस प्रकार से आपका इलेक्ट्रॉन होगा राइट आंसर। उसके बाद कहता है, ध्यान दीजिएगा, कहता है सौर पैनल बनाया जाता है अनेक सौर पैनल जो है यह बनाए जाते हैं किसके द्वारा? तो यह होगा अनेक सौर सेलों को संयोजित करके, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और सौर सेल एक ऐसी युक्ति है जो कि सीधे सूर्य की प्रकाशित ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में प्रवाहित करती है, ठीक है। तो इस तरह से याद रखेंगे। आगे है आपका मापन मुख्य रूप से एक प्रक्रिया है। किसका मापन जो है मुख्य रूप से क्या है? तो तुलना करने की प्रक्रिया है। इस तरह से आप सब लोग इसको याद रखेंगे। आगे कहता है क्या, यदि यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी सम समय के अनु अनुक्रम आनुपाती होती है तो हम कह सकते हैं कि उसका क्या होगा, तो वह आपका वस्तु एक समान चाल से चल रही है, ठीक है। हम क्या कहेंगे, यदि कोई वस्तु एक समान चाल से चल रही है तो वस्तु द्वारा तय की गई दूरी जो है यह आपका समय के अनुक्रम अनुपाती होगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर बी जो होगा राइट आंसर होगा। आगे चलते हैं, आगे है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, कहता है जड़ तत्व का गुण है। जड़ तत्व का गुण क्या है? तो यह आपका जड़ तत्व का गुण होगा प्रत्येक वस्तु में होता है, ठीक है। जिसमें हम अगर बात कर ले तो न्यूटन के प्रथम नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु गतिशील तो गतिशील ही रहेगी और यदि कोई वस्तु स्थिर है तो स्थिर ही रहेगी। यही हो गया आपका जड़ तत्व का गुण, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो कहता है निर्वात में सफल स्वतंत्रता पूर्वक गति करने हेतु सभी पिंडों की क्या होती है? तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन कौन सा, तो त्वरण समान होगी, ठीक है। ध्यान से समझिए, निर्वात में स्वतंत्रता पूर्वक गति करने हुए सभी पिंडों की क्या होगी, त्वरण समान होंगे। तो इस तरह से आपको याद रखना है। आगे है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि किसी ठोस पदार्थ का सीधा वाष्प में परिवर्तन कहलाता है क्या? तो किसी ठोस पदार्थ का सीधा वाष्प में जो परिवर्तन कहलाता है वह क्या कहलाता है? तो वह आपका कहलाता है साथ ही ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो ऊर्ध्व ऊर्ध्व पातन कहलाता है। ठीक है, किसी ठोस पदार्थ का सीधा वाष्प में परिवर्तन आपका ऊर्ध्वपातन कहलाता है और सामान्यतः ठोस पदार्थ को गर्म करने पर वह पहले द्रव्य के रूप में बदलता है और फिर अंकित गर्म करके वह बाष्प के रूप में बदलता है। तो ये सभी चीज़ आप लोग याद रखेंगे, आपको कुछ भी पूछ देगा उलट पलट के तो याद रखेगा। कहता है निम्नलिखित में से कौन तत्व है, देखिए तत्व जो है इसमें से कौन है, तो यह आपका होगा आर्सेनिक जो है यह क्या है, तत्व है। ठीक है, आर्सेनिक क्या है, तत्व है। और यह आर्सेनिक एक तत्व क्यों है, ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि इसे किसी भी भौतिक या रासायनिक विधि द्वारा दो या दो से अधिक तत्वों में विभाजन नहीं किया जा सकता है, इसलिए यह क्या है, तो यह आपको याद रखना है आर्सेनिक के बारे में। ठीक है, आगे चलिए, आगे कहता है आपका यहाँ पे कैथोड किरण, कैथोड किरणों में क्या उपस्थित होते हैं, कैथोड किरणों में जो है या क्या उपस्थित होते हैं, तो यहाँ पे आपका क्या होगा साथी, इलेक्ट्रॉन हो गए। ठीक है, कैथोड में जो होगा आपका इलेक्ट्रॉन होगा। इस तरह से आपको यहाँ पे याद रखना है। आगे बढ़ते हैं तो ध्यान दीजिएगा, आगे है सिक्स सी फोर्टीन के एक परमाणु में मूलभूत कणों की कुल संख्या है कितनी है, जल्दी बताएं। तो यह कुल संख्या आपका बीस होगा। ठीक है, याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर बात करें हम मूलभूत कणों की तो वो आपका इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या आपका छः हो जाएगा। पूछ देगा प्रोटॉन की संख्या भी आपका छः ही होता है। न्यूट्रॉन की संख्या जो है यह आपका चौदह, ध्यान से समझेंगे, चौदह माइनस सिक्स क्या हो गया तो इक्वल टू आठ हो जाएगा। इस तरह से ये सभी जो है यह मूलभूत आपका कण है जो कि कुछ भी पूछ सकता है, तो यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट कह रहा है, ध्यान दीजिएगा, समुद्र में कौन सा लवण सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। यह आपका होगा साथी सोडियम क्लोराइड। ठीक है, समुद्र में सोडियम क्लोराइड जो है यह सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, जिसका हम उपयोग हम दैनिक जीवन में करते हैं। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर डी जो है, सी जो है, यह बिल्कुल सही होगा। ठीक है, आगे चलते हैं तो आगे ध्यान दीजिएगा, कहता है निम्नलिखित में से किस धातु को, ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से किस धातु को किरोसिन में डुबा कर रखते हैं। देखिए बहुत बार करवाए हैं हम, तो जल्दी से बता दें इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर होगा आपका सोडियम। ठीक है, क्या होगा, सोडियम होगा। सोडियम जो है यह किरोसिन में डुबा कर रखा जाता है क्योंकि सोडियम एवं पोटेशियम ऐसी धातु है जिसमें हम ऑक्सीजन के साथ क्रियाशील तीव्र होती है और वायु में धातु को खुला छोड़ देने से ये जलने लगती है, इसलिए आपका ऑप्शन बी जो है यह राइट होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो कहता है निम्न में से संविधान के किस नीति निषेध तत्व पर गांधी जी के नैतिक निर्देशक का प्रत्यक्ष प्रभाव दिखाई पड़ता है। जल्दी बताएं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा क्या, तो ऑप्शन सी, गोवध का निषेध। ठीक है, गोवध का जो निषेध है यह आपका गांधी जी के दर्शन पर आधारित संविधान के यह नीति निर्देशक तत्व पड़ता है, जो कि यह कितने हैं तो पांच प्रकार के हैं। पहला आपका कौन है तो ग्राम पंचायत का गठन है। उसके बाद याद रखेंगे दूसरा है आपका ग्रामीण उद्योग को बढ़ावा देना, मद्यपान निषेध, गोवध का निषेध और आपका कृषि एवं पशुपालन का संगठन, जिसमें हम बात कर रहे हैं किसका तो आपका गोवध का निषेध। ठीक है, पांच उनके द्वारा दिए गए हैं सिद्धांत, जो कि यह आप लोग याद रखेंगे, हम पांचों बताए हैं आपको। कहता है राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीयता आपात स्थिति की घोषणा किए जाने के बाद किस अवधि तक उसका अनुमोदन संसद के प्रत्येक सदन द्वारा किए ना हो जाता चाहिए। राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल स्थिति की घोषणा किए जाने के बाद किस अवधि तक उसका अनुमोदन संसद के प्रत्येक सदन द्वारा हो जाना चाहिए। तो याद रखना है यह जो होगा आपका कौन सा होगा तो एक माह के भीतर होना चाहिए। यह किस अनुच्छेद में है तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन से साथ ही चार में अनु क्या है तो राष्ट्रपति द्वारा और अनुच्छेद बावन के एक के तहत की गई आपात स्थिति की घोषणा किसके पास है तो राष्ट्रपति के पास शक्ति है। इस तरह से आपको याद रखना है, हम पहले भी बताए हैं। कहता है यहाँ ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संसद के दो सदनों में से किसी का भी सदस्य नहीं होता है? कौन है? क्या वह प्रधानमंत्री होते हैं, वित्त मंत्री होते हैं, राष्ट्रपति होते हैं, केवल एक, दो, तीन, चार कौन है? जल्दी बता दीजिए यहाँ पे आंसर आप सभी लोग। तो इसका राइट आंसर होगा आपका केवल तीन। ठीक है, केवल तीन कौन है तो भारत के जो वित्त मंत्री हैं ये क्या होते हैं तो संविधान के अनुच्छेद तिरपन के तहत, ध्यान से सुनेंगे, संघ के कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, जो कि आपको पता होगा, और उसका संसद के किसी सदन का सदस्य होना अनिवार्य नहीं है। जबकि प्रधानमंत्री और वित्त मंत्री जो है यह क्या है तो संसद के किसी भी सदन का सदस्य होना अनिवार्य है। इस प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर जो है यह थ्री को क्या होगा तो आपका भारत के राष्ट्रपति जो होंगे यह सही होंगे। क्षमा चाहेंगे, हम वित्त मंत्री बोल दिए थे शायद, उसके लिए हम क्षमा चाहेंगे। आपका क्या होंगे तो राष्ट्रपति होंगे। आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग। कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, संविधान के किस अनुच्छेद में प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देने की बात की गई है? देखिए आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, आप शिक्षक बनने वाले हैं तो ये पता होना चाहिए साथी। और इसका राइट आंसर होगा आपका अनुच्छेद 350 के एक। ठीक है, भारतीय संविधान के 350 ए अनुच्छेद में प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देने की बात की गई है, जबकि आपका अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन जो है यह आपका हिंदी भाषा को प्रोत्साहित करने की बात करता है। तो ये दोनों आपके लिए महत्वपूर्ण है, आप लोग याद रखेंगे। उसके बाद है कि भारत के नियंत्रण और महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट की समीक्षा करने वाली संसदीय समिति है, कौन है जल्दी बताएं इसका राइट आंसर। तो यह आपका होगा लोक लेखा समिति कई बार बताया गया है लोक लेखा समिति के बारे में, तो इस तरह से आप लोग याद रखेंगे। भारतीय संविधान के किस अनुसंशोधन के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु साठ से बासठ वर्ष कर दी गई है? तो यह आपका क्या होगा जल्दी से बताएं। यह आपका पंद्रहवें संविधान संशोधन में कब हुआ था? पंद्रहवें संविधान संशोधन, तो यह आपका वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ था, जिसमें साथ ही न्यायाधीशों की जो सेवानिवृत्ति अर्थात उनका जो समय का रहता है वह क्या हो गया, तो साठ से बासठ कर दिया गया है। ठीक है, इस तरह से आपको याद रखना है। चुनावों के दौरान राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों द्वारा अनुपालन किए जाने वाले आदर्श आचरण सही अहिंसा जो है यह क्या है? तो यह आपका क्या होगा जल्दी बताएं। यह आपका होगा लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के विनिर्देशित नियम के तहत। और याद रखना है इसी अधिनियम के तहत क्या होता है, तो जो व्यक्ति चुनाव में खड़ा होता है उनका नामांकन होता है, उन पर महा उस पर रोक लगाए जाते हैं चुनाव आयोग के द्वारा, जो भी प्रक्रिया होता है सब इसी के द्वारा होता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट कह रहा है साथी, ध्यान देंगे, कहता है निम्न में से कौन संघ सूची के अंतर्गत नहीं आता है। देखिए संघ सूची बहुत बार करवाए हैं, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, तीन सूचियां हैं। तो आप बताएं कि संघ सूची जो है यह इसमें से कौन सा नहीं है। तो यह आपका क्या होगा, लोक स्वास्थ्य जो होगा साथी, यह क्या है, तो संघ सूची के अंतर्गत नहीं आते हैं। वर्तमान में संघ सूची के अंतर्गत हम कह लें तो यह आपका सौ विषय है। ठीक है, टेलीफोन, डाक और रक्षा संघ सूची के अंतर्गत आते हैं, जबकि लोक स्वास्थ्य जो है यह राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं। तो ये सभी चीज़ आप लोग याद रखिएगा, बहुत बार बताएं हम। सकल राष्ट्रीय उत्पादन डैश मूल्यह्रास छूट इक्वल टू क्या होगा, तो यह आपको याद रखना है साथी, इक्वल टू होगा आपका निवल राष्ट्रीय उत्पाद। ठीक है, यहाँ पे अगर हम बात कर ले जब जीएनपी, ध्यान से सुनेंगे इंपॉर्टेंट है, जब जीएनपी जो है, जीएनपी का मतलब होता है सकल राष्ट्रीय उत्पाद से मूल्यह्रास या फिर हम कह लें घटा, मूल्यह्रास का मतलब होगा कि घटा को घटा दिया जाए तो निवल राष्ट्रीय आय, जिसको हम कह लें एन एन आई, ध्यान से समझिएगा, एन एन आई या फिर एन एन पी, ठीक है, तो प्राप्त होता है। ठीक है, एन एन आई या फिर एन एन पी, तो ये प्राप्त होता है, इसी को हम कह लेते हैं साथी ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। कहता है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है। देखिए सही सम्मिलित जो युग्म नहीं है यह इसमें से कौन सा नहीं है, तो यह होगा आपका चौथी पंचवर्षीय योजना, जो कि क्या है साथी, तो उन्नीस सौ छियासठ से इकहत्तर है, यह गलत है। चौथी पंचवर्षीय योजना की जो अवधि थी यह आपका कब था, तो 1969 से साथी आपका 74 था। ठीक है, यह आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
आगे है आपका वित्त वर्ष 2023-24 के लिए राजकोषीय घाटा बिहार की G D G S D P का डैश होने का अनुमान है, कितना है जल्दी बताएं। तो यह आपका होगा कितना, जल्दी बताइए। इसका राइट आंसर होगा आपका इनमें से कोई नहीं। देखिए इसका राइट आंसर जो होगा वो अगर हम बात कर ले जहाँ तक मुझे पता है तो यह आपका अनुमान लगाया गया है 10.98%, ठीक है। तो यह आप लोग याद रखिएगा। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार 2021-22 में बिहार सकल राष्ट्र राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी में वृद्धि दर स्थिति जो है साथी यह आपका 11% है, ठीक है। जबकि वर्तमान कीमतों की हम बात कर लें तो यह आपका पचास पंद्रह प्रतिशत है। तो ये सभी आप लोग याद रखिएगा, हम आपके लिए एक दिन लेकर आएंगे। बिहार का बजट जो है हम जल्द ही लेकर आने वाले हैं, उसमें भी हम आपका सब चीज़ सॉल्व कर देंगे, हर हर डाउट क्लियर कर देंगे, क्योंकि वहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार 2021-22 में साथी जो है यह आपका में बिहार में के सकल राज्य उत्पादन जो है यह आपका कितना होगा, तो यह आपका ten ten point ninety eight प्रतिशत होगा, ठीक है। इसको थोड़ा सा आप लोग याद रखिएगा। और ये ऊपर वाला जो होगा आपका यहाँ पे यह आपका साथी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तो second nine two point ninety eight हो जाएगा। थोड़ा सा हम क्षमा चाहेंगे, एक्चुअली में थोड़ा सा जो अपने नोट्स में हम नोट डाउन किए हुए थे इसके बारे में, तो ये हम आपका ये बोल दिए थे, ठीक है। उसके लिए हम क्षमा चाहेंगे साथी। आपका ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर बी होगा और इसका सी होगा। थोड़ा सा कोऑपरेट कीजिएगा, हम क्षमा मांगते हैं, गलती हो गया, एक मिस हो गया है थोड़ा सा आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कहता है निम्नलिखित में से किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और यह जो होगा आपका बांग्लादेश होगा। भारत की जो सबसे लंबी स्थलीय सीमा है यह बांग्लादेश के साथ लगती है। इसकी कुल लंबाई की हम बात कर ले तो यह आपका चार हजार चार हजार के चार हजार छियानवे के आसपास मेरे आई थिंक है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे याद रखना है। वह सबसे छोटी सीमा कौन सी है, तो अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान इसमें ऑप्शन नहीं दिया गया है, लेकिन याद रखेंगे उसका कितना है, तो 106 किलोमीटर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका कि भारत कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजन है। भारत का जो प्राकृतिक प्रदेश है साथी यह कितने हैं, तो यह आपका चार है, ठीक है, चार है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले उत्तरी का पर्वतीय क्षेत्र है, विशाल मैदान, उसके बाद है प्राकृतिक पठार है, उसके बाद तट एवं द्वीप है। तो इस तरह से आप लोग याद रखेंगे भारत के विभाजन को, ठीक है, ये चार भागों में विभाजित है। आगे चलते हैं, आगे है आपका माउंट एवरेस्ट कहाँ है। देखिए माउंट एवरेस्ट जो है यह आपका नेपाल में है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे। और बहुत बार बताए हैं कि जो माउंट एवरेस्ट का ऊंचाई है, यह लंबाई कह लें या कितना है, तो आठ हज़ार आठ अड़तालीस मीटर है। कितना बार बताए हैं, तो ये सभी आप लोग याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं तो नेक्स्ट आपका कहता है क्वेश्चन क्या, राज्य में जनसंख्या के अनुसार तीसरा व क्षेत्रफल में बारहवां राज्य कौन सा है? ध्यान से समझिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और यह आपका हो जाएगा कौन सा, तो डी आंसर होगा बिहार। ठीक है, भारत में जनसंख्या के अनुसार और तीसरा एवं क्षेत्रफल के अनुसार बारहवां जो राज्य है यह बिहार है, इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्री चक्रवाती तूफान, ध्यान से समझेंगे, समुद्री चक्रवाती तूफान तोकते किस सागर से में उत्पन्न हुआ है? तो यह आपका क्या होगा, तो राइट आंसर होगा इसका अरब सागर में। ठीक है, समुद्री चक्रवाती तूफान तोकते जो है यह आपका अरब सागर में उत्पन्न हुआ है और यह तूफान मई 2021 में गुजरात के तट से टकराया था, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी मिश्रित खेती की प्रमुख विशेषता है? तो मिश्रित खेती की जो प्रमुख विशेषता है यह कौन सी है, तो यह आपका हो जाएगा क्या, तो पशुपालन और सस्य उत्पादन को एक साथ करना ही जो है यह मिश्रित खेती की क्या है, प्रमुख विशेषता है, तो याद रखेंगे। ठीक है, ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है आठवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? आठवां भारत विज्ञान महोत्सव जो है यह आपका कहाँ हुआ था साथी, तो यह आपका भोपाल में हुआ था। अब ये मत बोलिएगा कि भोपाल कहाँ है, तो आपको पता होना चाहिए भोपाल कहाँ है। चलिए इस पर हम बात कर लेते हैं क्योंकि यह करेंट का मुद्दा है। आठवें आपका आठवें भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन आपका मध्य प्रदेश के भोपाल में हुआ था, याद रखेंगे। कहाँ हुआ था? मध्य प्रदेश के भोपाल में Maulana Azad national institute of technology में किया गया था, जो कि 21 से 24 जनवरी वर्ष 2023 तक में इसका हुआ था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, हर चीज़ बता दिए हैं। कहता है भारत में ऊर्जा का सर्वाधिक स्रोत क्या है, तो यह आपका कोयला है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं और यह याद रखेंगे कि भारत सरकार विद्युत मंत्रालय के द्वारा 31 दिसंबर वर्ष 2022 तक भारत में स्थापित विद्युत क्षमता जो है यह आपका 410.339 मेगावाट का अनुमान लगाया गया था, तो ये भी आपको याद रखना होगा। तारे का रंग सूचक है, तारे का रंग सूचक है क्यों है जल्दी बताएं। उसके ताप का, उसके ताप का, तारे का रंग जो सूचक है उसके ताप का है, जो कि इस प्रकार से याद रखेंगे। और तारे का रंग उसके ताप का सूचक होता है। विभिन्न तारे के रंग का ताप जो है वो अलग-अलग प्रकार के होते हैं, तो इस तरह से आप लोग भी याद रखिएगा। कहता है दिन रात जिस कारण से होते हैं वह क्या है, तो दिन रात जो जिस कारण से होते हैं वह क्या है, तो वो आपका हो जाएगा भू परिश्र परिभ्रमण के कारण, ठीक है। अपने अक्ष के सहारे पृथ्वी का घूर्णन जिसको हम रोटेशन कहते हैं या फिर हम कह लें आपका भू परिभ्रमण कहलाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो कहता है निम्नलिखित महाद्वीपों में किसमें देशों की संख्या अधिकतम है। देखिए महाद्वीपों की बात कर रहा है तो सबसे ज़्यादा जो है यह आपका अफ्रीका में है, ठीक है। इस तरह से आप लोग याद रखेंगे। अफ्रीका में कुल कितने देश हैं तो चौरान चौवन हैं, ठीक है। और यूरोप में कितने हैं तो यूरोप में आपका उनचास है। लिख लीजिएगा, ये सब डाटा कहीं नहीं मिलेगा। एशिया का है तो एशिया में 48 देश है, ठीक है। और अपना भारत जो है यह एशिया महादेश में ही पड़ता है। उत्तरी अमेरिका में कितने हैं तो इस तेईस है, दक्षिणी अमेरिका में बारह हैं और ओशियाना में कितने हैं तो ओशियाना में आपका चौदह है। तो ये सारा का सारा हम बता दिए हैं सभी महादेशों के बारे में। आगे करता है क्या, ध्यान दीजिएगा, भारत के किस राज्य में मानसून का आगमन सबसे पहले होता है? तो भारत का किस राज्य में मानसून का सबसे पहले आगमन होता है तो यह आपका होगा केरल, ठीक है। केरल जो है यह आपको सबसे पहले यहाँ मानसून की शुरुआत होती है। भारतीय कृषि का अधिकांश भाग अभी भी वर्षा पर निर्भर करता है और यह भी आपको डिटेल में याद रखना होगा, ठीक है। आगे चलते हैं तो कहता है हरित क्रांति संबंधित है। हरित क्रांति जो है यह आपको किससे संबंधित है तो हम कल के ही आपका प्रैक्टिस सेट में बताए हैं, आपका अध्ययन मंत्रा का जो प्रैक्टिस सेट करवा रहे हैं उसमें बताए हैं। तो यह आपका गेहूं उत्पादन से है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि भारत में सौर ऊर्जा द्वारा संचालित पहला हवाई अड्डा है। भारत में सौर ऊर्जा द्वारा संचालित जो पहला हवाई अड्डा है यह कौन है तो यह आपका कोचीन है, ठीक है। कोचीन है जो कि केरल स्थित कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भारत की ही नहीं बल्कि विश्व का सर्वप्रथम सौर ऊर्जा संचालित हवाई अड्डा है। इसे यह उपलब्धि कब मिला है तो वर्ष 2015 में मिला है, ठीक है। और यह कोचीन जो था यहीं पे सबसे पहले यूरोपीय कंपनी का जो पहला कंपनी था, पुर्तगाली कंपनी वास्को डी गामा, वो आता है। तो यहाँ पे आप लोग इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। उसके बाद कहता है राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिक शोध संस्था नीरी जिसको कहते हैं अवस्थित है कहाँ पे, तो यह कहाँ है तो यह आपका नागपुर में है। अब ये मत बोलिए नागपुर कहाँ है, चलिए नागपुर कहाँ है बता दें। तो साथ ही राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिक शोध शोध जो संस्था है यह महाराष्ट्र राज्य के नागपुर शहर में है, जो कि आप लोग याद रखेंगे। और नीरी जो है यह भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन कार्य करता है, तो इसके बारे में आपको नीरी के बारे में याद रखना होगा। नेक्स्ट है इको मार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो कि क्या करते हैं, जो कि आपको पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो, ठीक है। इको मार्क जो है या प्रमाण पत्र है उन भारतीयों को दिया जाता है जो कि उत्पादन को दिया जाता है, या फिर हम कह लें जो कि पर्यावरण के प्रति क्या है, जागरूक है, मैत्रीपूर्ण है, ठीक है। इंपॉर्टेंट था, याद रखेंगे। अंतिम प्रश्न है आपका जीएस का साथी, जो कि कहता है विश्व पर्यावरण दिवस जिस तारीख को मनाया जाता है वह तारीख कौन सा है।
वह पाँच जून है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। ठीक है, विश्व पर्यावरण दिवस जो है यह प्रति वर्ष पाँच जून को मनाया जाता है और प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस जो है यह वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर को मनाया गया था, तो यह भी आप लोग याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे हम अब यहीं तक आपका समाप्त होता है साथी। आगे आपका जो है यह 110 से 120 तक जो है ये आपका मैथ और रीजनिंग का प्रश्न है। तो मैथ और रीजनिंग का अगर आज ही करेंगे तो सब घचपच हो जाएगा, साथ ही आपको समझ में नहीं आएगा। मैथ रीजनिंग के लिए हम कल आपका सेशन लाएंगे, छोटा सा, ज़्यादा नहीं, बस 10 या 15 मिनट का आपका वीडियो होगा जिसमें हम 20-20 क्वेश्चन जो है मैथ रीजनिंग को सॉल्व कर देंगे। बेफिक्र रहिए, टेंशन खत्म कीजिए और हर चीज़ को आपको यहाँ पे मिलने वाला है। बस आप चैनल से जुड़े रहिए और अधिक से अधिक इस चैनल को, सेशन को शेयर करें। साथ ही आपसे विनती करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं, देखिए अभी तक आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देखिए, ऐसा कोई भी प्रैक्टिस सेट नहीं छूटा हुआ हो, ऐसा कोई कंटेंट नहीं छूटा है जो शिक्षक भर्ती के लिए महत्वपूर्ण ना हो। और दूसरा नंबर हम बता रहे हैं कि आपके लिए अब टाइम नहीं है, हर वीडियो प्लेलिस्ट में जाइए, जितना वीडियो है शिक्षक भर्ती का सबको दो से तीन बार देख लीजिए। लिख कर देते हैं आपको, जो बड़ा से बड़ा कोचिंग जो बैच परचेस करने के लिए कह रहा है, आपको कुछ नहीं करना होगा और आप निकाल लीजिएगा, हम ओपन चैलेंज देते हैं साथी। तो बस इतना ही कीजिए, सेशन को शेयर कीजिए, लोगों को और भी यहाँ पे मिलाइए साथी, अपना परिवार बड़ा करें और बने रहिए। कोई तकलीफ हो, कोई दिक्कत हो तो कमेंट कीजिए, टेलीग्राम से बने रहिए, वहाँ पे भी हर चीज़ आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।